सिल्वानी से हमारे संबाद दाता तार केशोर शर्मा की रिपोर्ट राइसें जिले की सिल्वानी विधान सबाम है एक दो नहीं बलकि तीन विधायक साहित पूर्व मंत्री सुरेश पचोरी ने जम कर बीजेपी सरकार पर हमला बोला शांसाद भबन के उद्गाटन को लेकर पूर्व कैंत्री मंत्री सुरेश पचोरी ने कहा कि महामाईम के इस्थान पर प्रदान मंत्री जी के उद्गाटन किया उसकी हम निंदा करते हैं जहां एक और साथ जून में मद्द प्रदेश के मुख मंत्री सिवराज सिंग चोहान शिलवानी बिधान सबा के बमहोरी में आम सबा को संबोदित करने बाले हैं बही आज सिल्बानी बिधान सबा में कांग्रेस के तीन पूर्व बिधायकों साहित पूर्व कैंद्रिये मंत्री ने मंडलम सेक्टर की बैठक में हजारों कारीकरताओं के साथ बीजेपी पर जम कर हमला बोला बही प्रदान मंत्री द्वारा सांसर भवन के लोकरपन पर राष्ट पती को चामिल नहीं करने पर निंदा भी की बिधायक कुडाल चोधरी ने कहा है के 150 से अधिक सीटे हमारी कांग्रेस की आ रही है बही पंद्रा सो रुपए बहनों को देना है और पांच सो रुपए गैस टंकी भरी जाएगी यह हम बादा करते हैं किसानों की हालत प्रदेस में दाइनी है बही पर कांग्रेस पाइटी के लिए उम्मीद बात महत्पून नहीं है पाइटी महत्पून है यह हम सभी संकल्प ले रहे हैं और कार्यकरताओं से संकल्प दिला रहे हैं बीजेपी सरका में किसान परेशान है उसे बाजित दाम भी नहीं मिल पा रहे हैं बहीं गरीब और अनुसूचित जन जाती के लोग परेशान है नारी सक्ति का सम्मान होगा बरपूर रोजगार देंगे महिलाओं को पंद्रा सो रुपए प्रतिमाय देंगे और रोज मर्ला की आवश्चक ब यह प्रजातंत्र नहीं है किसानों की हालत इस समय बहुत ही खराब है प्रदेश को बना दिया घोटाला प्रदेश प्रदेश में कानून विवस्ता की हालत चिंता जनक है प्रदेश में ब्यापन घोटाला सिंगस्त घोटाला नर्सिंग घोटाला मद्यान भोजन घोटाला और रोम जैसी अनेग घोटाले हुए है जिनकी सरकार सही समय पाज जांच नहीं कर रही है उज्जेन में 11 अक्टूबर 22 को लगबग 365 करोड रुपे की लागत से महाकाल लोक कारीडोर का उधगाटन हुआ था इस महाकोल लोक निर्माण में स्रेश मुखमंत्री पूरे प्रदेश में अपनी पीठ लगा कर थप थपा रहे थे बहीं 28 मई को पहली पारिस में इस महाकाल कारीडोर में इस्तापित कई मूर्तियं गिर के टूट गई यह महाकाल में घटिया निर्माण एबन भेश्टाचार का जीता जाकता सबूत है सिल्वानी से हमारे संबाद दाता तारकेशोर सर्मा की रिपोर्ट